हाई एक बहुत कॉमन क्वेस्टिन जो मुझसे अक्सर पूछा जाता है वो यह है कि सर्दियों में हार्ट अटैक की संभावनाएं मौर्निंग में जादा होती हैं या इवनिंग में जादा होती हैं तो हेलो आयाम डॉक्टर अंशुल गुपता कंसल्टेंट इंडर्वेशनल कार्डियोलेजिस्ट यानी अर्देरो भुशेशाग्य मनिपाल हॉस्पिटल चैपुर और मैं आप सभी को यह बताना चाहूंगा कि सर्दियों में जो हार्ट अटैक हार्ट फेलियर की तो बीछे बहुत सारे कारण है। स्टडिय में यह पाया गया है कि हमारी बॉड़ी इन सर्दियों में गिरते हुए टेंपरेचर के कारण काफी सारी एडप्रेशिंस लाती है अपने अंदर। तो यह चेंज़ेस हमारे हर लेवल पर होते हैं वह हार्ट में होते हैं वह ब् अपना temperature maintain करने के लिए body के हर organ को extra काम करना पड़ता है, तो ये एक extra stress होता है हमारी body के उपर, हम जानते हैं कि इन सर्दियों के कारण हमारे हाथ पे धंडे हो जाते हैं, क्योंकि हमारे हाथ की नसे सिकुड जाती है, अब ये सिकुड़ी होई नसों के कारण हमारा blood pressure बढ़ता होता है, क्योंकि हमारे cholesterol के levels अकसर सर्दियों में बढ़ जाते हैं, इसके पीछे काफी सारे कारण है, एक और जहां हम अपना food, हमारा जो गोजन है, उसमें काफी हद तक हम oily foods include कर देते हैं, पराठे, non-veg, बहुत सारी चीजें जो कि high cholesterol tight है, वो थोड़ी से बढ़ जाते है और दूसरी और अगर हम देखें, तो exercise, exercise काफी हद तक कम हो जाते हैं, क्यों? क्योंकि हम काफी time तो indoor ही spend करते हैं, बहार नहीं निकलते हैं, हमारी walk वगरा सब कुछ effect होता है, सर्दियों के कारण, तो ऐसे में cholesterol levels बढ़ जाते हैं, हमारे heart attack के chances बढ़ जाते हैं, एक और कार morning में heart attack, heart failure के chances बढ़ जाते हैं, कुछ other factors की अगर हम बात करें, तो alcohol है, smoking है, या काफी सारे respiratory infections, जो सर्दी, खासी, बुखार वगरा काफी हैं, ये सारी चीजें भी आने पर body के अंदर stress produce करते हैं, ये stress सब सब जादा morning के time में होती है, morning में हमारे heart को जादा risk हो जाती है, त झाल, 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